हेलो एवरीवन, जय हिंद। My name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel Target with Alok. Super TET के लिए इंग्लिश के लिए ये मेरा पहला लेक्चर है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। सबसे पहले किसी भी चीज़ को समझने के लिए आप लोगों को ये समझना होगा कि आप जो पढ़ने जा रहे हैं वो सब्जेक्ट एक्चुअली है क्या, उसका नेचर क्या है, उसमें क्या पढ़ना है, क्या तैयार करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि किसी भी चीज़ को जब आप स्टडी करते हैं तो उसका एक नेचर पता होना चाहिए, उसका एक बैकग्राउंड पता होना चाहिए, राइट। तो हम इस लेक्चर में पढ़ने जा रहे हैं इंग्लिश। क्या पढ़ने जा रहे हैं भाई? इंग्लिश। तो हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि ये जो इंग्लिश है ये है क्या चीज़, व्हाट इज इंग्लिश। तो इंग्लिश वर्ड ओरिजिनेट हुआ है इंग्लैंड से। किससे? इंग्लैंड से। और इंग्लैंड की किसी भी चीज़ को हम इंग्लिश कहते हैं। जो भी चीज़ इंग्लैंड से रिलेटेड है उसे हम इंग्लिश कहेंगे, ठीक है। जैसे इंडिया से रिलेटेड चीज़ को इंडियन कहेंगे, चाइना से रिलेटेड चीज़ को चाइनीज़ कहेंगे, वैसे ही इंग्लैंड से रिलेटेड किसी भी चीज़ को हम इंग्लिश कहेंगे। तो इंग्लिश इंग्लैंड से रिलेटेड किसी भी चीज़ को कहा जाता है, जैसे English clothes, English civilization, English play, English people etcetera, ठीक है। फिर इंग्लिश से वर्ड बना इंग्लिश लैंग्वेज, और लैंग्वेज को फिर हम सिर्फ इंग्लिश बोलने लगे तो ये एक भाषा का नाम बन गया, नाउन बन गया। वैसे तो इंग्लिश वर्ड एडजेक्टिव भी होता है, लेकिन नाउन में आने के बाद ये भाषा का नाम हो जाता है, ठीक है। तो यहां से इतना तो समझ में आ रहा है कि इंग्लिश लैंग्वेज इंग्लैंड से ली गई है, मेनली इसकी जो ओरिजिन है वो इंग्लैंड से है। और इंटरनेशनल लेवल पर क्योंकि, अ, इंग्लैंड के लोगों ने रूल किया, कई देशों में उन्होंने रूल किया, तो उन्होंने अपनी भाषा भी वहाँ पर फैलाई, अपनी सभ्यता भी थोड़ी बहुत फैलाई, थोड़ी बहुत क्या बहुत, इवन हम लोग ड्रेसेस भी अब जो पहनते हैं तो उन्हीं के, अ, जैसे पहनने लगे हैं, क्योंकि हमारे वहाँ इंडिया में पहले धोती कुर्ता टाइप की चीज़ें थी, है ना, लेकिन हमने जो जीन्स शर्ट वगैरह अडॉप्ट किया है तो उन्हीं से किया है, राइट। तो उन्होंने अपनी सिविलाइजेशन को फैलाया, अपनी लैंग्वेज को ही फैलाया, तो वो लैंग्वेज इंटरनेशनल लैंग्वेज बन गई क्योंकि कई कंट्रीज में उन्होंने उसे फैलाया, ठीक। तो जो हम इंटरनेशनल इंग्लिश सीखते हैं वो इंग्लैंड की ही लैंग्वेज है। तो सबसे पहले ये तो समझ में आ गया कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। हम इंग्लिश पढ़ने जा रहे हैं, यानी इंग्लैंड की लैंग्वेज जो कि हमारे वहाँ भी है, इंटरनेशनल लैंग्वेज है। और ये, आ, ये जो लैंग्वेज है इंग्लिश, ये मेनली ओरिजिनेट हुई है बहुत सारी दूसरी लैंग्वेजेस से, जैसे कि फ्रेंच, जर्मन, इटली, ग्रीक, इनके वर्ड्स को हमने लेकर के इंग्लिश को बनाया है और ईजीएस्ट लैंग्वेज मानी जाती है, इसे सीखना समझना बहुत आसान है। तो इतनी बात पहले समझ में आ गई। फिर एक बात और ये समझ में आई कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, तो हमें पहले ये पता होना चाहिए कि लैंग्वेज होती क्या चीज़ है। अगर हम लैंग्वेज को डिफाइन करेंगे तो लैंग्वेज की डेफिनेशन हमें क्या मिलेगी, तो चलिए देखते हैं। अगर लैंग्वेज को डिफाइन किया जाए तो हमें एक सिंपल सी डेफिनेशन मिलेगी कि a language is a medium, is a medium, give me a moment, hmm, of exchanging ideas. तो समझ में ये आ रहा है कि भाषा विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है। देखिए, मैं हिंदी में भी लिख सकता हूँ, लेकिन मेरा मानना यह है कि अगर मैं हर एक डेफिनेशन को हिंदी में भी लिखूंगा तो आप इंग्लिश से इंटरैक्ट कम कर पाएंगे। तो मैं आपके लिए ऐसे आसान बना दूंगा कि मैंने किसी डेफिनेशन को अगर इंग्लिश में लिखी तो मैं उसको हिंदी में समझा दे रहा हूँ, तो आप उसको ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं, लैंग्वेज एक माध्यम है। क्या है? माध्यम है। किस चीज़ का? एक्सचेंज करने का, यानी आदान प्रदान करने का। क्या आदान प्रदान करने का? आइडियाज, यानी विचार। तो आसान शब्दों में ऐसे भी कह सकते हैं कि विचारों के आदान प्रदान के माध्यम को हम भाषा कहते हैं, ठीक है। तो जैसे मैं अभी आपके सामने आया तो मैंने कुछ अपने आइडियाज आपसे एक्सचेंज किए ना, एक्सचेंज नहीं किया एक्चुअली, मैंने तो सिर्फ दिया ही, अभी आपके आइडियाज़ मेरे तक नहीं पहुंच रहे, ठीक है, बट, अ, आपके कमेंट्स वगैरह में आपके आइडियाज़ भी मुझ तक पहुंचेंगे। तो ये जो आइडिया मैंने आपके साथ शेयर किया, इसको शेयर करने के लिए मैंने क्या यूज़ किया? ऑब्वियसली लैंग्वेज को यूज़ किया, ठीक है ना। तो अब ये जो लैंग्वेज यूज़ हुई है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये लैंग्वेज भी दो तरह की होती है। कितनी तरह की होती है? दो तरह की। एक होती है वर्बल लैंग्वेज, क्या होती है भाई? वर्बल, और दूसरी होती है नॉन वर्बल लैंग्वेज। तो verbal and non verbal. Verbal language वो होती है जिसमें हम वर्ड्स का यूज करते हैं, और नॉन वर्बल लैंग्वेज वो होती है जिसमें हम साइंस का या जेस्चर का या इमेजेस का यूज करते हैं, ठीक है। जेस्चर क्या होता है? जेस्चर, बहुत से लोग इसे गेस्चर बोल देते हैं, ये ज-, ये जेस्चर है, गेस्चर नहीं है, ठीक है। तो ये जेस्चर क्या होता है? हाव भाव, हाथ पैर से जैसे हम लोग हाव भाव करते हैं, राइट, फेशियल एक्सप्रेशंस वगैरह जो होते हैं। तो दो तरह की लैंग्वेज होती है, एक वर्बल है जिसमें हम शब्दों का यूज़ करते हैं, इसके भी दो तरह, दो टाइप्स होते हैं। एक तो होता है ओरल, यानी शब्दों को हम बोल सकते हैं, दूसरा होता है रिटन, यानी शब्दों को हम लिख सकते हैं। तो ये सब जो है बोर्ड पर ये रिटन है, रिटन वर्बल है, और जो मैं बोल रहा हूँ वो ओरल वर्बल है, ठीक है। नॉन वर्बल क्या है, जैसे कई बार आप देखिए कोई, मान लीजिए कोई मांगने वाला आता है तो वो आपसे सीधा बोल करके ऐसे इशारा कर दे रहा है, ऐसे करके, तो आप समझ जा रहे हैं कि वो भूखा है, वो कुछ मांग रहा है, राइट। तो ये कौन सी लैंग्वेज हो गई, ये नॉन वर्बल लैंग्वेज हो गई, उसने जेस्चर किया, ठीक है। या कोई साइन है, आपको किसी को बुलाना है दूर से, आप ऐसे कर देते हैं ना, बोल नहीं रहे हैं, बस ऐसे कर रहे हैं, तो वो समझ गया कि आप बुला रहे हैं, वो आ जाता है। तो ये क्या है, ये नॉन वर्बल लैंग्वेज है। या कोई इमेज बोर्ड वगैरह कहीं लगा होता है, मान लीजिए सिगरेट बनी हुई है और सिगरेट पे ऐसे लगा हुआ है कट, तो आप समझ जाते हैं स्मोकिंग अलाउड नहीं है, राइट। तो इस तरह के जो साइंस होते हैं या इमेजेस होती हैं, जेस्चर होते हैं, इन्हें हम नॉन वर्बल लैंग्वेज की कैटेगरी में रखते हैं। और वर्बल में वर्ड्स होते हैं, मैंने बताया ओरल एंड रिटन। तो ये तो समझ में आ गया कि लैंग्वेज क्या चीज होती है। अब इंग्लिश भी एक लैंग्वेज है, एंड ऑब्वियसली अगर हम इंग्लिश की बात करें तो वर्बल की कैटेगरी में हम इसे रखेंगे, क्योंकि इसमें हम लिखना या बोलना ही सीखते हैं, और इस क्लास में तो हम स्पेशली रिटर्न पर ही ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है ना। तो लैंग्वेज है इंग्लिश, लैंग्वेज क्या है ये समझ में आ गया। अच्छा, जब लैंग्वेज मैं बताता हूं तो वहां पर आपको ग्रामर भी समझ लेना चाहिए कि ग्रामर क्या चीज़ है। बहुत से लोगों को लगता है कि लैंग्वेज और ग्रामर एक ही चीज़ है, पर लैंग्वेज और ग्रामर एक ही चीज़ नहीं है। लैंग्वेज की स्टडी को हम ग्रामर कहते हैं, ठीक है ना। जब हम लैंग्वेज को सही से कैसे लिखा जाए, सही से कैसे बोला जाए, ये पढ़ते हैं, लैंग्वेज के रूल्स पढ़ते हैं, वर्ड्स को कहाँ कैसे सेट करना है, जब ये पढ़ते हैं तो इसी स्टडी को ग्रामर कहा जाता है, ठीक है ना। लैंग्वेज को ग्रामर नहीं कहा जाता, लैंग्वेज तो भाषा हो गई और ग्रामर व्याकरण हुआ, यानी स्टडी ऑफ लैंग्वेज, ठीक। तो इतनी बात आई होप क्लियर है। अब लैंग्वेज को जब हमने डिफाइन किया, मैं हर एक कड़ी को जोड़कर चलूंगा क्योंकि हर एक कड़ी आपस में जुड़ी हुई है, आप भी ध्यान से समझेंगे। लैंग्वेज को जब डिफाइन किया तो ये पाया कि लैंग्वेज विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है। तो जब तक कोई विचार किसी तक ना पहुंचे तो लैंग्वेज बेकार है, है ना। ऐसी लैंग्वेज बेकार है जिससे आपका विचार ही ना पहुंचे किसी दूसरे तक।
तो लैंग्वेज में मेन इसका मोटिव है कि विचारों का आदान प्रदान हो। और अगर आप ध्यान दीजिए कि मैं जब से यहाँ आया हूँ, मैंने कई सारे विचार आपके सामने रखे और उन विचारों में मैंने जिस भाषा, जिस लैंग्वेज का यूज़ किया वो ऐसी थी जो हम दोनों समझ रहे थे और उसमें मैंने कंप्लीट सेंटेंसेस बोले। फॉर एग्जाम्पल, मैंने कहा कि सुपर टेट के लिए मैं आपको इंग्लिश पढ़ाऊंगा, तो ये कंप्लीट सेंटेंस है ना। मैंने कहा कि हम इंग्लिश पढ़ेंगे, इंग्लिश इंग्लैंड की लैंग्वेज है बेसिकली, पर अब इंटरनेशनल लैंग्वेज है, ठीक है। तो सेंटेंसेस बोला ना मैंने। अगर मैं सेंटेंसेस नहीं बोलता, मैं आता और मैं सीधा इस तरह से बात करता आपसे, सुपर टेट इंग्लिश, मैं इंग्लैंड की लैंग्वेज, तो समझ में आता कुछ? कुछ नहीं समझ में आता, मेरा कोई आइडिया आप तक नहीं पहुंचता ना। तो देखा यह जाए कि अगर हमें कंप्लीट आइडिया किसी तक पहुंचाना है तो हमें कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म करना होता है। तो इससे हम ये भी समझ सकते हैं कि अगर हम वर्बल लैंग्वेज की बात करें जिसमें वर्ड्स का यूज़ होता है, तो वो लैंग्वेज एक्चुअली बनती है सेंटेंसेस से। और सेंटेंस की अगर डेफिनेशन देखी जाए तो क्या होगी, चलिए देखते हैं। किसी भी लैंग्वेज को अगर समझना है तो हमें उसके सेंटेंसेस बनाने आने चाहिए, और सेंटेंस बनाने से पहले ये पता होना चाहिए कि सेंटेंस होता क्या है। तो चलिए सेंटेंस क्या होता है ये देख लेते हैं। ओके, सेंटेंस की डेफिनेशन अगर देखी जाए तो बहुत कॉमन डेफिनेशन आपको मिल जाती है, और मैं भी एक सिंपल सी ही डेफिनेशन दूंगा। वो डेफिनेशन क्या है कि कोई भी सेंटेंस ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, ठीक है, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स। लेकिन मैं एक वर्ड यहां पर ऐड करूंगा, मैं कहूंगा अ ग्रुप ऑफ, एक या दो वर्ड्स ऐड करूंगा, a group of grammatically arranged words. तो मैं ये कहूंगा कि समूह तो होता है और शब्दों का ही होता है, इतनी बात तो सभी को क्लियर है, सभी को पता रहती है, लेकिन शब्दों का व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध समूह, शब्दों का ऐसा समूह जो ग्रामेटिकली अरेंज्ड हो, व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध हो, मतलब हर एक शब्द की अपनी जगह होती है और हर एक शब्द अपनी अपनी जगह पर जब हो, पहली शर्त कि हर एक शब्द अपनी अपनी सही जगह पर हो। फिर which makes a complete sense, जो पूरा भाव दे, एक कंप्लीट सेंस दे।
वही कहलाता है क्या? सेंटेंस। तो देखा जाए तो ये डेफिनेशन भी अपने आप में एक सेंटेंस ही है, है ना, क्योंकि इसमें भी कई सारे वर्ड्स हैं और हर एक वर्ड की अपनी जगह है, अपनी अपनी जगह पर वो रखे हुए हैं, अरेंज्ड हैं ग्राम, ग्रामर के अकॉर्डिंग, और सब मिलकर एक पूरा भाव दे रहे हैं, ठीक है ना। तो ध्यान देने वाली बात है, मैं फिर एक बार बता रहा हूं, क्या शब्दों का समूह, कैसा समूह? जो व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध हो और जो पूरा भाव दे, कहलाता है सेंटेंस। जैसे मैंने लिखा I love my India, right? Now you can see 1, 2, 3, 4. Four sentence, four words are here in a sentence. एक सेंटेंस में चार शब्द हैं और हर एक शब्द अपनी अपनी जगह पर है, उसकी अपनी पर्टिकुलर जगह है, वो अपनी जगह पर है, ठीक है ना, और सब मिलकर एक पूरा का पूरा सेंस दे रहे हैं, तो ये सेंटेंस है। लेकिन अगर मैं ऐसा कुछ ट्राई करूं कि मैं इनकी पोजीशन चेंज कर दूं, मैं कह दूं इंडिया, पहले मैं इंडिया लिख दूं, फिर मैं लिख दूं माय, फिर मैं लिख दूं आई, फिर मैं लिख दूं love, India my I love, तो क्या ये सेंटेंस होगा? नो, बिल्कुल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इसमें पहली शर्त पूरी नहीं हुई, शब्द ग्रामेटिकली अरेंज्ड नहीं है, तो ये सेंटेंस नहीं हो सकता। और दूसरी बात, अगर शब्द ग्रामेटिकली अरेंज नहीं है तो सेंस भी तो नहीं दे रहे हैं, क्या सेंस निकलेगा? India my I love, Bharat मेरा मैं प्रेम करता हूं, तो कोई सेंस नहीं निकल रहा है। हाँ, भले ही आपकी भाषा में आए तो आप अपने हिसाब से समझ लें, दैट्स अनदर थिंग, लेकिन एक सेंस नहीं निकल पा रहा है, तो ये सेंटेंस नहीं है। तो हम ये समझ सकते हैं कि सेंटेंस शब्दों का समूह होता है और वो समूह ऐसा होता है जिसमें शब्द व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध हों, अरेंज्ड हों और सारे के सारे मिलकर एक भाव दें। ठीक, तो वापस आते हैं हम अपनी लैंग्वेज वाले पार्ट में। तो ये हमें अच्छी तरह समझ में आ गया कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है। लैंग्वेज क्या है हमने अच्छे से समझ लिया, विचारों के आदान प्रदान का माध्यम लैंग्वेज है, और लैंग्वेज बनती है सेंटेंसेस से। सेंटेंस क्या है? सेंटेंस शब्दों का समूह है जो व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध हो और पूरा सेंस दे। ठीक, अब सेंटेंस किससे बनते हैं वो बात सेंटेंस की डेफिनेशन में ही लिखी हुई है कि क्योंकि सेंटेंस शब्दों का समूह है, शब्दों का समूह है, तो इसका मतलब सेंटेंस किससे बन रहा है? शब्दों से बन रहा है। सेंटेंस किससे बन रहा है भाई? शब्दों से बन रहा है। तो सेंटेंस सीखने के लिए हमें वर्ड्स सीखने होंगे। वर्ड्स की अगर बात की जाए तो इंग्लिश लैंग्वेज में कॉमन यूजेस के लगभग थर्टी लाख वर्ड्स हैं, लगभग, मतलब एग्जैक्ट नहीं, उससे ज़्यादा भी हैं, राइट। तो लगभग थर्टी लाख वर्ड्स हैं, तो क्या हम ये सारे वर्ड सीखेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत कम ही लोग हों, शायद कोई हो जिसे सारे वर्ड्स पता हो, वरना मुझे नहीं पता कि ऐसा कोई होगा, ठीक। तो वर्ड्स को लेकर के हमें इतना ज़रूर समझना होता है कि इनकी कैटेगरीज क्या हैं। वर्ड्स की स्टडी हम करते हैं कि किन कैटेगरीज में वर्ड्स होते हैं, ठीक है ना। तो इनको भी हम बाद में देखेंगे। फिर एक बात और समझ लीजिए कि वर्ड्स किससे बनते हैं। वर्ड्स बनते हैं लेटर्स से। तो अक्सर मैं जब अपने स्टूडेंट से पूछता हूँ, जो किसी नए बैच को ज्वाइन करते हैं, तो अगर उनसे पूछा जाता है कि कहाँ से पढ़ाना शुरू करें, तो कहते हैं सर एकदम ज़ीरो से, एकदम बेस से पढ़ाइए। तो मैं कहता हूँ ठीक है, एकदम मैं बेस से पढ़ाऊँगा और मैं तुमको पढ़ाना शुरू करूँगा ए बी सी से। मैं आप लोगों को लेटर से पढ़ाना शुरू करूँगा ए बी सी से, ठीक है। अब इससे ज़्यादा नीचे तो नहीं जा सकते, पर हाँ ए बी सी डी नहीं पढ़ाने वाला हूँ मैं कि ए से लेकर जेड तक पहले याद कराऊँ, वो तो आपको आता है, ठीक है। उसमें जो चीज़ें नहीं आती हैं वहाँ से समझना शुरू करेंगे। अच्छा, ये एक पूरी सीढ़ी होती है। लेटर्स की नॉलेज ले लीजिए, फिर वर्ड्स को अच्छे से समझ लीजिए, फिर सेंटेंसेस फॉर्म करना शुरू कर दीजिए, आपको लैंग्वेज आ गई। और वही तो इंग्लिश है, किसी भी तरह का एग्ज़ाम हो, अगर आप बेसिक लेवल की चीज़ें इतनी तैयार कर लेते हैं तो बेसिक लेवल का आप दे सकते हैं। हाँ, मैं उन एग्ज़ाम्स की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें बहुत डेप्थ में ग्रामर पूछी जाती है, जैसे कि बैंक एसएससी वगैरह के जो एग्ज़ाम होते हैं या कैट वगैरह के जो एग्ज़ाम, कैट मैट जो होता है, एमबीए एंट्रेंस वगैरह के एग्ज़ाम, ठीक है, तो उनकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं। मैं अभी जैसे आप सुपर टेट की तैयारी करेंगे तो सुपर टेट में बहुत ज़्यादा डीप ग्रामर नहीं पूछी जाती है, नॉर्मल पूछी जाती है। तो उस लेवल तक की ग्रामर अगर आप इतनी चीज़ें अच्छे से कर लेते हैं तो हो जाता है, ठीक है। सेंटेंस के फॉर्मेशन में तो वैसे देखा जाए बहुत कुछ आ जाएगा। सेंटेंस के फॉर्मेशन में आपको काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस पढ़ना पड़ेगा, उनके फॉर्मेशंस पढ़ने पड़ेंगे, आपको उसमें टेंस पढ़ना पड़ेगा पूरा, आपको उसमें सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट पढ़ना पड़ेगा, आपको उसमें एक्टिव पैसिव पढ़ना पड़ेगा, नरेशन पढ़ना पड़ेगा। तो देखा जाए तो फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस में ही सारी जो मेन ग्रामर है वो आ जाती है, ठीक है। और पार्ट्स ऑफ स्पीच को लेकर अगर बात करें तो वो वर्ड्स में आएगी, उसमें आपको नाउन के यूजेस, प्रोनाउन के यूजेस, एडजेक्टिव के यूजेस, वर्ब के यूजेस, एडवर्ब के यूजेस, कंजंक्शन के यूजेस, प्रेपोजिशन, इंटरजेक्शन, आर्टिकल, ये सारे यूजेस आपको पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल हम ग्रामर पूरी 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 ही पढ़ेंगे, जितना सुपर टेट के लिए ज़रूरी है उससे थोड़ा प्लस ही, माइनस नहीं, ठीक। तो आई होप इतनी बात क्लियर है। अब हम लेटर्स से पढ़ना शुरू करते हैं। जब मैं लेटर्स की बात करता हूं तो अक्सर लोगों को लगता है कि लेटर तो हमें पता है पूरी तरह से, सर लेटर पर क्यों आ गए। पर मेरा मानना यह है कि मैं हर उस स्टूडेंट को भी कंसिडर करता हूं जिसे नहीं पता, और मेरा मानना यह है कि जब पढ़ा रहे तो शुरू से हर एक पॉइंट बताया जाए, कुछ छोड़ा ना जाए, ठीक है। तो बात जब हम करते हैं लेटर की, तो सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि लेटर और अल्फ़ाबेट में क्या डिफरेंस है। एक होता है आपका अल्फ़ाबेट, क्या होता है? अल्फ़ाबेट, जिसे आप हिंदी में कहते हैं वर्णमाला। और एक होता है आपका एक अल्फ़ाबेट के अंदर 26 लेटर्स, जिसे हिंदी में कहते हैं अक्षर। तो दोनों की हिंदी भी अलग है, तो दोनों के सेंसेस भी अलग हैं। अक्सर लोगों को लगता है कि अल्फ़ाबेट ही लेटर है, जबकि ये गलती है उनकी। अल्फ़ाबेट पूरी सीरीज को कहते हैं, पूरी सीरीज को। यानी एक अल्फ़ाबेट तब होगा जब आप पूरा ए से लेकर जेड तक लिखेंगे, ठीक है। तो वर्णमाला इसीलिए कह रहे हैं ना कि वर्ण की पूरी माला होनी चाहिए, राइट। मतलब कोई माला कैसे बनती है? जब कई सारे मोती होंगे, कई सारे फूल होंगे जो एक धागे में पिरोए जाएंगे, तभी तो माला बनेगी ना। एक मोती की माला होती है क्या? एक एक फूल की माला होती है क्या? नहीं होती है, राइट। तो वर्णमाला क्या है? जब ए से जेड तक पूरा लिखेंगे एक सीक्वेंस में, एक क्रम में, तब वो एक अल्फाबेट होगा, ठीक। सीरीज पूरी जब होगी तब वो एक अल्फाबेट कहलाएगा, और उस एक अल्फाबेट के अंदर 26 लेटर्स होते हैं जो आप अच्छी तरह से लिखना जानते हैं, A B C D E F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y Z तक। जब आप पूरा जेड तक लिखते हैं तब जाकर आपके एक वर्णमाला होती है और उसके अंदर 26 अक्षर होते हैं, लेटर्स होते हैं। एक अल्फाबेट के अंदर 26 लेटर्स होते हैं। और अच्छे से अगर इस बात को मैं समझाऊं तो जैसे मैंने कहा there are five alphabets in India. मैंने ये सेंटेंस लिखा और इंडिया को एज अ वर्ड यूज किया और मैंने कहा इंडिया में पांच अल्फ़ाबेट हैं, आपने काउंट किया वन टू थ्री फोर फाइव। अगर आपको अल्फ़ाबेट और लेटर का डिफरेंस नहीं समझ में आता तो आप कह देंगे सही है ये सेंटेंस, लेकिन अगर आपको डिफरेंस समझ में आता तो आप कहेंगे फाइव अल्फ़ाबेट्स थोड़ी ना है, फाइव लेटर्स हैं। क्या है? फाइव लेटर्स हैं, क्योंकि ये एक एक है तो इन्हें लेटर कहा जाएगा ना। ऐसा तो है नहीं कि मैं five times A to Z पूरा लिखूं तब इंडिया पढ़ा जाता है, ऐसा तो नहीं है। फाइव लेटर्स है इसमें, फाइव अल्फ़ाबेट्स नहीं है। तो अल्फ़ाबेट पूरी सीरीज को कहेंगे और लेटर किसको कहेंगे? उसके अंदर के जो पार्ट्स हैं। और दूसरी बात ये भी समझना होगा आपको कि हम्म, अ, अल्फ़ाबेट और लेटर के अंदर ये भी समझना होगा कि अल्फ़ाबेट को हम इसीलिए जनरली सिंगुलर में यूज करते हैं। प्लूरल में करने का मतलब कि अलग-अलग भाषाओं के अलग-अलग, अ, अ, अल्फ़ाबेट्स। जैसे मान लीजिए बच्चों की किताबें आती हैं जिसमें, अ, ए टू जेड भी होता है, आ से ज्ञा भी होता है, तो हम कह सकते हैं अल्फ़ाबेट्स, क्योंकि उसमें दो लैंग्वेजेस के हैं, है ना। अदरवाइज हम एक लैंग्वेज की अगर बात करेंगे तो हम सिर्फ अल्फ़ाबेट कहेंगे। या मान लीजिए मैंने कह दिया किसी के लिए कि ही नोज मैनी अल्फ़ाबेट्स, वो कई अल्फ़ाबेट्स जानता है, तो मेरा कहने का म-, अ, सेंस ये हुआ कि वह कई भाषाएं जानता है, ठीक है ना, कई भाषाओं को उसने पढ़ा है, तो ये सेंस हो जाएगा, ठीक। तो अल्फ़ाबेट और लेटर का डिफरेंस आई होप समझ में आ गया होगा। अब जब हम इन्हीं अल्फ़ाबेट और इन्हीं लेटर्स की बात करते हैं तो एक बात ये भी आती है हमारे सामने कि ये जो एक अल्फ़ाबेट है, एक अल्फ़ाबेट जिसके अंदर 26 लेटर्स होते हैं, इनको बांटा गया है दो पार्ट्स में, जिसमें पहला पार्ट होता है वावल और दूसरा पार्ट होता है कॉन्सोनेंट। अच्छा, एक बात आ गई है यहाँ पर तो बता देते हैं, ठीक है। जनरली अब क्योंकि मैं स्पीकिंग तो नहीं पढ़ा रहा हूँ, पर मेरा मानना यह है कि अब कोई अगर ऐसी बात सामने आ जाती तो बता देना चाहिए। नॉलेज ब्रॉड के साथ साथ डीप भी होना चाहिए। देखिए ये वर्ड जो है यहाँ पर वी का भी यूज़ हुआ और डब्ल्यू का भी यूज़ हुआ है, तो इसको कैसे पढ़ा जाएगा, कैसे प्रोनाउंस करेंगे, इसको प्रोनाउंस करने की आप कोशिश करिएगा, ठीक है ना। मैं आपको बता देता हूँ, हमारे पास इंग्लिश में दो लेटर्स हैं जो व साउंड के लिए होते हैं, ठीक है, एक वी और दूसरा डब्ल्यू, लेकिन इन दोनों को प्रोनाउंस करने का अलग-अलग तरीका है।
जब भी हम वी को प्रोनाउंस करेंगे तो वी को प्रोनाउंस करते समय हमारे जो नीचे के दांत हैं वो हमारे ऊपर के होठ के अंदर वाले हिस्से को छूते हैं, ठीक है ना। आप वर्ड्स पढ़ेंगे जैसे वास, विक्ट्री, तो अगर मेरे माउथ पर आप ध्यान देंगे तो मेरा दांत ऊपर टच करेगा, vase, victory, van, Victor, right. लेकिन जब डब्ल्यू को प्रोनाउंस करते हैं तो ये दांत ऊपर वाले होठों को नहीं छूना चाहिए, बल्कि हमारे माउथ को गोल होना चाहिए, ठीक है, हमारे माउथ को गोल होना चाहिए। जैसे हम मान लीजिए सीटी बजाने के समय बनाते हैं, सीटी बजाना नहीं है, माउथ खाली गोल करना है, तो वैसे हमें डब्ल्यू प्रोनाउंस करना होता है, जैसे व्हाट, वाई, व्हेन, ठीक है ना, व्हाट, वाई, व्हेन या व्हेन, वेयर, राइट। तो ऐसे, तो जब हम इससे प्रोनाउंस करेंगे तो कैसे होगा, वावल, वावल। और डब्ल्यू का ही प्रोनाउंसिएशन लोगों को क्लियर नहीं होता है, इसलिए कई बार लोग बहुत सारे वर्ड्स गलत प्रोनाउंस करते हैं। जैसे, जैसे बहुत सारे लोग पावर एक वर्ड है पावर, तो लोग कह देते हैं पार, या एक वर्ड है फ्लावर, फूल, फ्लावर, तो लोग कहते हैं फ्लावर, राइट। या एक वर्ड है टावल, तो लोग कहते हैं टाल। तो when they don't know how to pronounce W, they skip it, और स्किप करके वो साउंड को ही गायब कर देते हैं, टार, पार, flower. And I have listened to many people sing, even they are good speaker in English language. I have uh, listened to many people, even they are teacher. They are teachers and they pronounce it wrong. I don't want to blame anyone. I want you to learn everything correctly, right? Uh, you have an option. आपके पास ऑप्शन है। आप अगर मुझ पर भी मान लीजिए बिलीव ना हो सकता, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो इतनी आसानी से बिलीव नहीं करना है, ठीक है। आप डिक्शनरी पर जाओ, आ, आजकल तो बहुत अच्छा, बहुत मॉडर्न फैसिलिटीज़ हैं आपके पास। आपके पास इंटरनेट है, आप इंटरनेट पर सर्च करो Oxford dictionary, Oxford dictionary search करो, उसमें वर्ड को डालो, वर्ड के आगे एक स्पीकर का सिंबल बनकर आएगा, उसे टच करो, वो बोलकर बताएगा क्या साउंड है, कैसे प्रोनाउंस करना है, आप उसे सुन लीजिए, ठीक है ना। तो आपके लिए भी क्लियर हो जाएगा और एक हैबिट भी हो जाएगी कि आप किसी भी नए वर्ड को जब देखिए तो उसका प्रोनाउंसिएशन सुन लीजिए और उसको सही प्रोनाउंस करिए, ठीक है ना, तो you will find it correct, ठीक है। अच्छा, बहुत से लोग आपको तब भी कंफ्यूज कर सकते हैं, मिसगाइड कर सकते हैं ये कहकर कि भैया वो तो इंग्लिश मतलब इंग्लैंड का साउंड है, इंग्लैंड की एक्सेंट है, यूके एक्सेंट है, तो उनको एक्सेंट का मतलब ही नहीं पता। Pronunciation is a different thing, accent is a different thing, ठीक है ना। प्रोनाउंसिएशन सबका एक होगा, एक्सेंट सबकी अलग-अलग होगी। तो प्रोनाउंसिएशन जब आप देखेंगे तो इंटरनेशनल लेवल पर हम नॉर्थ अमेरिकन प्रोनाउंसिएशन नहीं यूज़ करेंगे, उसमें दो तरह के प्रोनाउंसिएशन दिए होते हैं, एक होता है ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन और एक होता है नॉर्थ अमेरिकन प्रोनाउंसिएशन। आपको ब्रिटिश वाला यूज़ करना होता है, इंटरनेशनल लेवल पर है, ठीक है ना। तो इवन डिक्शनरी में लिखा भी होता है, फोनेटिक्स हम पढ़ते इसीलिए हैं, फोनेटिक सिंबल्स होते हैं, तो ये सब थोड़ा सा गहरी बात है, पर आ गई यहाँ पर तो मैंने बता दिया। आपके लिए सबसे आसान है कि आप वर्ड को वैसे ही सर्च करके स्पीकर के आइकन पर क्लिक करके उसको सुन लीजिए, तो you will get the right pronunciation, ठीक है ना। तो ये डब्ल्यू वाला मैंने बता दिया कि भाई ऐसे पढ़ना है, तो फ्लावर कभी नहीं पढ़िएगा, भले आप कितने भी अच्छे स्पीकर से सुन रहे हैं, वो कह रहा है फ्लावर्स, ऑब्वियसली मैंने भी तो सुना है तभी तो मैं बता रहा हूँ कि लोग ऐसा बोलते हैं, फिर मैं ऐसा रिस्क क्यों लूँगा कि बिना जाने मैं उस चीज़ को गलत बोलूँगा। तो ये भी एक समझने वाली बात है, ठीक है ना। तो इट इज़ फ्लावर ना कि फ्लावर्स, राइट। ओके, तो वावल कॉन्सोनेंट मैं समझा रहा था, बीच में डब्ल्यू का साउंड समझाने लगा। तो हमारे पास फाइव वावल होते हैं, हिंदी में इन्हें हम कहते हैं स्वर, ठीक है। फाइव वावल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, इनका काम होता है दो साउंड्स को जोड़ना। और बाकी हमारे पास 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं जिनको हिंदी में कहते हैं व्यंजन, और इनका काम जोड़ना नहीं होता है, बस साउंड प्रोड्यूस करना होता है। इन पांच को छोड़कर जितने भी बचे बी से जेड तक में वो सब कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक। इन पांच को छोड़कर जितने भी हैं सबके सब कॉन्सोनेंट होते हैं। लेकिन एक बात और समझ लीजिए कि लेटर्स तो 26 होते हैं, पर इन 26 लेटर्स के 44 साउंड्स होते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एक बार, इसलिए मैं बता रहा हूं। 44 साउंड्स होते हैं, और ये जो 44, गिव मी अ मोमेंट, ये जो 44 साउंड्स होते हैं इनमें आपके 20 वावल साउंड्स होते हैं और 24 कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं, ठीक है ना। तो 20 वावल साउंड्स होते हैं, 24 कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं। और ये कौन से 20 वावल, कौन से 24 कॉन्सोनेंट होते हैं, अगर इसको भी आप डीपली पढ़ना चाहते हैं तो ये मैं नेक्स्ट अपने लेक्चर में आपको बताऊंगा, क्योंकि इसके लिए मुझे आपको कुछ शो भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा और बहुत अच्छे से समझाऊंगा, एंड आई होप आप समझ भी जाएंगे। तो STET में कोई भी इन्फॉर्मेशन STET के बैच के बारे में आपको लेनी है, स्क्रोलिंग में नंबर मिल जाएंगे, उन नंबर्स पर आप कॉल कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में भी इंफॉर्मेशन होगी तो आप उसमें जा कर के देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना काफ़ी है, मैं चलता हूँ, फिर मिलूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, और हम इसी तरह से पढ़ेंगे हर एक पार्ट को बेस से टॉप तक एकदम डीपली, ठीक है ना, कुछ भी छोड़ना नहीं है। तो चलता हूँ, फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।